हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल उपचार नुस्खे में। हम चैनल उपचार नुस्खे में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल उपचार नुस्खे को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। क्या आपका स्मार्टफोन भी हैंग हो रहा है? तो देखिए ये दो मिनट का वीडियो। आजकल मोबाइल हैंग होने की समस्या अधिकतर स्मार्टफोन यूज़र्स की परेशानी का कारण है। कई बार एंड्रॉयड स्मार्टफोन के प्रयोग के समय ही हमारा फ़ोन हैंग हो जाता है। उस समय या तो हम अपना फ़ोन रिस्टार्ट करते हैं या फिर थोड़ा इंतज़ार करते हैं कि शायद कुछ देर में यह ठीक हो जाए। एक बार अगर मोबाइल में हैंग की समस्या शुरू हो गई तो फिर अक्सर यह परेशान करने लगती है, परंतु इस समस्या से इतना परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस समस्या से छुटकारा पाने के भी कई ऐसे उपाय हैं जिनके प्रयोग से आप आसानी से अपने फ़ोन को ठीक कर सकते हैं। फर्मवेयर अपडेट। आपके मोबाइल के हैंग होने का एक कारण आपके मोबाइल का पुराना सॉफ्टवेयर भी हो सकता है। कई कंपनियां इस समस्या के समाधान के लिए अक्सर अपडेट देते रहती है, जिसके लिए आपको नोटिफिकेशन भी मिलता है। लेकिन अगर आपको नोटिफिकेशन शो नहीं हो रहा है या आपके मोबाइल में ये नोटिफिकेशन नहीं आया तो आप सेटिंग में अबाउट फ़ोन और फिर सॉफ्टवेयर में जाकर भी इसे चेक कर सकते हैं। अगर अपडेट आया है तो आप मोबाइल को तुरंत अपडेट करें। ऐसा करने से भी मोबाइल के हैंग होने की समस्या कम हो सकती है। क्लाउड स्टोरेज का करें प्रयोग। अगर आपके स्मार्टफोन का डाटा अधिक हो जाता है तो आप मेमोरी कार्ड या फिर कंप्यूटर का सहारा लेते हैं, लेकिन मेमोरी कार्ड या फिर कंप्यूटर के अलावा एक तरीका और भी है जिसमें आप अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं। इसे क्लाउड स्टोरेज कहते हैं। क्लाउड स्टोरेज के माध्यम से आप कुछ जीबी या टीबी तक का डाटा इंटरनेट पर अपलोड कर सकते हैं और फिर जब चाहें वहां से लेकर प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रखें कि क्लाउड स्टोरेज का प्रयोग करने के लिए आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है। Google Drive, One Drive, Dropbox, iCloud और अमेजन क्लाउड ड्राइव इत्यादि फेमस क्लाउड स्टोरेज सेवा हैं, जिनके प्रयोग से आप फ़ोन या कंप्यूटर पर उपलब्ध फाइल फोल्डर को क्लाउड में स्टोर कर सकते हैं और जब चाहे ऑनलाइन एक्सेस भी कर सकते हैं। मेमोरी कार्ड को पूरा ना भरें। फ़ोन हैंग होने का सबसे बड़ा और मुख्य कारण आपका मेमोरी कार्ड भी हो सकता है। अगर आपके मोबाइल में बत्तीस जीबी तक के मेमोरी कार्ड का सपोर्ट है और आप बत्तीस जीबी का कार्ड प्रयोग कर रहे हैं तो कोशिश करें कि कार्ड को पूरा ना भरें। अधिकतम क्षमता से कम का ही मेमोरी कार्ड का प्रयोग करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। टास्क मैनेजर। कई बार हम अपने मोबाइल को यूज़ करते समय एक साथ कई सारे एप्लीकेशन ओपन कर देते हैं और ये सभी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन कर रहे होते हैं, जिससे मोबाइल के हैंग होने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसे में कोशिश करें कि टास्क मैनेजर के माध्यम से एप्लीकेशन को बंद कर दें। ढेर सारे एप्लीकेशन को रन करने की वजह से भी आपका फ़ोन हैंग हो सकता है। फ़ोन मेमोरी को भी करें खाली। हम में से ही कई लोग अपने फ़ोन में गेम्स, फ़ोटो एडिटर और भी बहुत सारे ऐसे ऐप इंस्टॉल कर देते हैं जिससे मोबाइल हैंग होने की संभावना और ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आपके फ़ोन में भी कुछ ऐसे ऐप हैं जो आपके इस्तेमाल में नहीं हैं।
या जिनका आप इतना यूज़ नहीं करते तो उन्हें डिलीट कर दें, क्योंकि मोबाइल में ज़्यादा ऐप होने पर भी मोबाइल की रैम पर लोड पड़ता है, जिससे हमारे मोबाइल के हैंग होने की समस्या शुरू हो जाती है। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।